हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका मेरे YouTube channel the Economics Hub. My name is Anant. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Dualism, इकोनॉमिक एंड सोशल। ये video class tenth, class eleven, class twelfth as well as state exam और यूपीएससी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनने वाला है। इन शॉर्ट, कम समय में हम इकोनॉमिक एंड Social Dualism को समझते हैं होता क्या है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Dualism का मतलब क्या होता है। Dualism आपको डुअल नाम से समझ में आ रहा है, जैसे डुअल सिम होता है, दो सिम वाला, ठीक है, डुअल सेक्टर। इसी तरह से इकोनॉमिक और Social Dualism होता है जहाँ पे दो चीज़ें सर्वाइव करते हैं। Dualism का मतलब होता है जहाँ पे दो चीज़ें सर्वाइव कर रही हैं या दो चीज़ें हों, उसको हम बोलेंगे Dualism। अब Dualism होता क्या है? सपोज मैं आपसे बात करूँ, एक अंडर डेवलप्ड कंट्री है, ठीक है, वहाँ पे दो तरह के लोग रह रहे हैं या दो तरह के टेक्निक्स यूज़ हो रही हैं, तो एक ही सेक्टर है, वहाँ पे दो तरह की चीज़ें सर्वाइव हो रही है, तो उसको बोलते हैं Dualism। इसको एग्जाम्पल से समझते हैं हम लोग। एक होता है इकोनॉमिक Dualism, एक होता है Social Dualism। सबसे पहले हम बात करेंगे इकोनॉमिक Dualism की। इकोनॉमिक Dualism क्या होता है? जैसे इकोनॉमिक Dualism है, इकोनॉमिक है तो मनी से रिलेटेड बात हो रही है, एक तरीके से हम इसको सोच सकते हैं। इकोनॉमिक Dualism में बात हो रही है किसी चीज़ का प्रोडक्शन है। एग्जाम्पल के तौर पर हम बात करें एग्रीकल्चर का हम प्रोडक्शन कर रहे हैं, उसको हम ट्रेडिशनल तरीके से भी कर रहे हैं और मॉडर्न तरीके से भी करते हैं। तो क्या हुआ, Dualism हुआ एग्रीकल्चर में। Dualism कैसे हुआ? एक ही चीज़ को हम ट्रेडिशनल तरीके से बना रहे हैं और एक ही चीज़ को हम मॉडर्न तरीके से बना रहे हैं, तो Dualism हो गया एग्रीकल्चर सेक्टर में, ठीक है। अब और आगे बढ़ते हैं। It refers to the disintegration of the economy into traditional and modern sector. Economic, जब भी आप Dualism लिखें तो ये ज़रूर लिखें ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न। तो क्या हुआ, हमने डिसइंटीग्रेट कर दिया, दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक तो ट्रेडिशनल और एक modern. While the traditional sector rely upon traditional technology, obviously बात है जो ट्रेडिशनल है वो ट्रेडिशनल पर रिलाई करेगा, मतलब डिपेंडेंट होगा, जो मॉडर्न है वो मॉडर्न पर डिपेंडेंट होगा। मैं आपको एग्रीकल्चर के थ्रू समझाता हूँ इसको, एग्रीकल्चर सेक्टर के थ्रू समझाता हूँ। सपोज एग्रीकल्चर सेक्टर की हम बात कर रहे हैं, एग्रीकल्चर को आप ट्रेडिशनल के थ्रू भी कर सकते हैं और मॉडर्न के थ्रू भी कर सकते हैं। अगर आप एग्रीकल्चर को ट्रेडिशनल के थ्रू करेंगे तो क्या होगा भाई, सीधी सी बात है, ट्रेडिशनल मतलब पुराना ज़माना, कैटल के थ्रू और काउ इन सब के थ्रू आप फार्मिंग कर रहे हैं, ठीक है, मतलब लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी को ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। तो एग्रीकल्चर में जो प्रोडक्शन है, जो आउटपुट है वो कम होगा। क्यों? क्योंकि हम ट्रेडिशनल मेथड अपना रहे हैं, पुराना मेथड अपना रहे हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, जिसकी वजह से आउटपुट कम जनरेट हो रहा है, ठीक है। अब वहीं हम मॉडर्न की बात करें तो मॉडर्न में हम लोग बड़े-बड़े फर्टिलाइजर्स यूज़ कर रहे हैं, अच्छे अच्छे फर्टिलाइजर्स यूज़ कर रहे हैं, अच्छे अच्छे मशीन्स यूज़ कर रहे हैं, मतलब कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक्स। यहाँ पे हम बोल सकते हैं लेबर इंटेंसिव टेक्निक्स और यहाँ पे हम बोल सकते हैं कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक्स। ठीक है, अब कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक्स यूज़ कर रहे हैं मॉडर्न में तो एग्रीकल्चर जो है वो ज़्यादा होगा, आउटपुट जो होगा वो ज़्यादा होगा, जो इनकम जनरेट होगी वो ज़्यादा होगी, जो एडी है वो ज़्यादा होगा। तो देखिए एक चीज़ को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, चीज़ एक ही है एग्रीकल्चर, करने का तरीका अलग अलग हो गया और उस करने के तरीके के अलग अलग साथ साथ हमें आउटपुट भी क्या हुआ, अलग अलग जनरेट हुआ। तो ये हो गया आपका इकोनॉमिक Dualism. ये आप किसी भी सेक्टर में एग्जाम्पल ले सकते हैं। सपोज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, वहाँ पे आउटडेटेड मशीन यूज़ हो रही है तो आउटपुट कम होगा, मतलब पुराने तरीके से काम हो रहा है तो आउटपुट कम होगा, और वही मॉडर्न तरीके से होगा, मतलब आप तक रोबोटिक टेक्नोलॉजी चल रही है उसके थ्रू होगा तो आउटपुट ज़्यादा जनरेट होगा। ठीक है, तो this is labour intensive techniques और capital intensive techniques in economic dualism. अब हम बात करते हैं Social Dualism की। Social Dualism का मतलब होता है सोसाइटी से रिलेटेड। जैसे किसी सोसाइटी में दो तरह के लोग रहते हैं, एक वो जिनके पास सब कुछ है, एक वो जिनके पास बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं। मतलब एक वो हैं जो रिच हैं, एक वो हैं जो पुअर हैं। ठीक है, तो दो तरह की चीज़ें हो गई सोशल में, एक वो जिनके पास बहुत सारी चीज़ें हैं, एक वो जिनके पास बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं। मतलब एक पुअर है और एक रिच है। रिच है उसके पास क्या है, हर तरीके की सुख सुविधा है, और एक have not, एक पुअर है जिसके पास बहुत सारी टेक्निक्स या बहुत सारी चीज़ें सर्वाइव करने के लिए नहीं है। It refers to the disintegration of the society into have enjoying high social status. मैंने वही बात बताई, हाई सोशल स्टेटस का मतलब क्या है, इनके पास कार भी है, इनके पास घर भी है, हाउस भी है, इनके पास अच्छे अच्छे मशीन्स भी हैं, अच्छे अच्छे क्लॉथ्स भी हैं, मतलब इनके पास बहुत सारी चीज़ें हैं। तो this society in a different part. And एक है जिसके पास living with low social status, मतलब जिसका जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो बहुत ज़्यादा कम है, मतलब उनके पास इवन अच्छा खाने के लिए भी नहीं है, पहनने के लिए अच्छे कपड़े भी नहीं है। ठीक है, तो ये होता है Social Dualism, जहाँ पे क्या है, एक इंसान जिनके पास सब कुछ है, एक इंसान जिनके पास बहुत सारी चीज़ों की कमी है। तो ये होता है आपका economic and this is social dualism. तो ये दोनों मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया है, इकोनॉमिक Dualism और Social Dualism, बहुत ही कम समय लेके। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ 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 मुझे फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thank you so much.